नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो एडिबल ऑयल के इंडस्ट्रीज में अभी भी नाम वन मतलब नंबर वन पोजीशन में है। आप कहेंगे सर एडिबल ऑयल इंडस्ट्रीज में तो नंबर वन हमेशा अदानी ग्रुप के नाम सामने आते हैं। हाँ, अदानी ग्रुप के नाम सामने जरूर आते हैं, फिर भी आज मैं दिखाऊंगा कुछ पॉइंट्स जिस पॉइंट के हिसाब से आज जिस कंपनी के बारे में बात करूंगा वो कंपनी नंबर वन है। तो आज का जो कंपनी है वो कौ-, कौन सा कंपनी है आप सभी जानते हैं, patanjali, जो रामदेव जी का ही कंपनी है, आप सभी जानते हैं। तो, तो बाबा रामदेव जी का ही कंपनी से और आप सभी जानते हैं उन्होंने इस कंपनी को खड़ा किया उनके दम में। सिर्फ उन्होंने नहीं, उनका जो आयुर्वेदिक ग्रुप है मतलब आयुर्वेदा ग्रुप है, उन्होंने मिलकर खड़ा किया। तो इस patanjali का जो सब्सिडरीज जितने सारे कंपनी आप देख सकते हैं, patanjali ayurveda, patanjali यहाँ पे देखिए, अ, योगापथ, तो इस तरीके से कंपनीज को वो खड़ा किया। तो आज मैं बात करूंगा patanjali के बारे में, क्योंकि patanjali देखा जाए तो इंडियन एडिबल ऑयल इंडस्ट्रीज में एक अच्छा खासा नाम कमा चुके हैं। तो मैं आज इसी के बारे में डिस्कस करूंगा, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया सर क्या patanjali कंपनीज के ऊपर निवेश करना चाहिए, क्योंकि एफ एम सी जी से बिलोंग करते हैं। तो इस कंपनी ने हर कोई प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च कर दिया। अगर patanjali का आप प्रोडक्ट देखेंगे तो हर कुछ प्रोडक्ट आपको दिखेगा। तो देखिए कुछ कुछ कंपनी है जिसका कुछ स्पेशलिटी होते हैं, जो खुद उस कंपनी वो मोनोपोली बिजनेस करते हैं। जैसे ऑयल में आप देखेंगे तो ऑब्वियसली आप देखेंगे तो कोकोनट ऑयल, तो मतलब मारिको का कोकोनट ऑयल, साथ ही साथ डाबर में देखेंगे डाबर हनी। तो इस तरीके से कुछ कंपनी है, नेस्ले का देखेंगे तो जैसे मैगी। तो इस तरीके से कुछ कंपनी ऐसे ब्रांड को पकड़ कर रखा जो ब्रांड से खुद कंपनी सबसे ज़्यादा रेवेन्यूज भी कमाते हैं और एक, एक खुद का रिप्रेजेंट भी करते हैं कि उस ब्रांड में कितना दम है। तो देखिए patanjali के बारे में आज बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिलने वाला है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के इस कंपनी के बारे में। तो सबसे पहले बता दूं, अगर आप टॉप टेन कंपनीज को ढूंढेंगे एडिबल ऑयल्स के बारे में तो आपको सब नंबर वन दिखेगा कौन, patanjali. तो patanjali नंबर वन है। उसके बाद आप देखेंगे तो गोकुल एग्रो, अ, रिसोर्स लिमिटेड है, जो भी प-, मतलब एडिबल ऑयल बनाते हैं। साथ ही साथ गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट भी है, वो भी एडिबल ऑयल बनाते हैं। साथ ही साथ गोकुल रिफाइनरी, अ, ऑयल्स भी कंपनी बनाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं विजय सल्फ। तो इस तरीके से बहुत सारे कंपनी मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से अगर एडिबल ऑयल्स के बिजनेस में नंबर वन आपको देखना है तो मैं जरूर, मैं जरूर कहूँगा वो है अदानी का, मतलब अदानी वेलमार्क। तो अदानी वेलमार्क के बाद जिस कंपनी का नाम आएंगे वो है रुचि सोया। आप कहेंगे सर तो यहाँ पे नंबर वन क्यों दिखा रहा है, क्योंकि देखिए आप अगर डेटा फाइंड आउट करेंगे तो ये जो डेटा है वो थोड़ा सा प्रीवियस का डेटा है, तो उस डेटा के हिसाब से थोड़ा सा देखिए अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं, चेंजिंग होता रहता है। तो patanjali कंपनी क्या कित, कितने खास है फ्यूचर के लिए? इस कंपनी के एक खास बात यही है कि कंपनी का जो प्रोडक्ट है, आप इस प्रोडक्ट का लिस्ट देखेंगे तो बहुत सारे प्रोडक्ट आपको दिखेगा। इसका देखिए और प्रोडक्ट, कितने सारे प्रोडक्ट है। कंपनी बिस्किट भी बनाते हैं, बिस्किट का भी डिवीजन है, अलग-अलग बिस्किट बनाते हैं। यहाँ पे देखिए रुचि सोयाबीन ऑयल्स भी बनाते हैं, एडिबल्स ऑयल्स भी बनाते हैं, मस्टर्ड ऑयल्स भी बनाते हैं। साथ ही साथ कंपनी का रुचि गोल्ड ऑयल, न्यूट्रेला, साथ ही साथ आप देखेंगे तो कितने सारे बेरीज फूड्स, साथ ही साथ आप देखेंगे तो और भी बासमती राइस, तो बहुत सारे प्रोडक्ट वो लॉन्च कर चुके हैं। तो आप patanjali का नाम इतना फेमस हुआ है, अब बच्चे-बच्चे भी जानते हैं patanjali का नाम, तो इस तरीके से फेमस हुआ है। सिर्फ इस फेमस होने के पीछे एक ही कारण है, वो है रामदेव जी। तो रामदेव जी ने इस कंपनी को एक बहुत बड़ा एक मतलब ग्रोथ होने के पीछे उनके हाथ सबसे बड़ा है। तो उन्होंने हमेशा कहा है कि उनका जो प्रोडक्ट है वो एक आयुर्वेदिक के जैसे काम करते हैं। देखिए करते हैं कि नहीं करते वो अलग बात है, उनका कहने का मतलब है आप इस प्रोडक्ट से आप मतलब कोई हाइजेनिक, साथ ही साथ कोई आ, देखा जाए तो कोई अनहेल्दी फूड आपको नहीं मिलेगा। देखिए इसमें हर कोई हेल्दी होगा, हर कोई नेचुरल होगा, ऐसे हो नहीं सकता। नेचुरल से प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, अगर नेचुरल से प्रोडक्ट बनाए जाते हैं तो वो प्रोडक्ट ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगा, तो उसके लिए केमिकल्स को भी यूज़ किया जाता है। तो ये बात तो सही है। तो आपको इस कंपनी में क्या फ्यूचर दिखते हैं, चलो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहले कुछ कंपनीज के डिटेल्स आपको बता दूं। कंपनी का नाम कौन सा था? रुचि सोया इंडस्ट्रीज था। तो रुचि सोया जिसका नाम था, अभी वो patanjali बन चुके हैं, क्योंकि patanjali का हिस्सेदारी सबसे ज़्यादा बन चुके हैं। आप देखेंगे तो Ruchi Soya manufacturing edible oils in India, तो सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग ऑयल्स मतलब एडिबल ऑयल्स मैन्युफैक्चरिंग करते हैं कौन? रुचि सोया। तो कंपनी देखा जाए तो मतलब इस तरीके से बिजनेस को बहुत पहले से कर रहा है। इसका जर्नी स्टार्ट हुआ था 1986 से, तो आज का कंपनी नहीं है, बहुत पुराना कंपनी है। साथ ही साथ इस जर्नी में कंपनी फिफ्टी यहाँ पे प्रेजेंस टेक, आप यहाँ पे देखिए, मतलब जी, जिमिनी एडिबल्स ऑयल से फैक्ट 45 करोड़ का, तो कंपनी ने खरीदारी जो की है एडिबल्स ऑयल को, तो वो यहाँ पे बताया जा रहा है। तो रुचि सोया एक्चुअली इसका पेरेंट कंपनी है और बाकी डिटेल्स यहाँ पे जाकर देख सकते हैं। तो इस कंपनी का मतलब पेरेंट्स कौन है? patanjali ayurveda. तो मैं पहले आपको बता चुका हूँ, आप जो patanjali नाम से जानते हैं वो एक्चुअली patanjali ayurveda इसका मेन कंपनी है। तो इसका हेडक्वार्टर मध्य प्रदेश इंडिया में है। तो अभी कंपनी का फंडामेंटली डिटेल्स आपको फाइनेंशियल डिटेल्स भी दिखा दूँ तो कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है, 45,000 करोड़ के आसपास है। और कंपनी का वैल्यूएशन मुझे ज़्यादा लग रहा है क्योंकि कंपनी का इंडस्ट्रीज पी रेशियो के हिसाब से इसका पी रेशियो मुझे ज़्यादा लगा। हाँ, कंपनी का return of equity, return of capital employed अच्छा लेवल में देखने को मिला है। कंपनी का फेस वैल्यू अभी भी दो रुपया है, मतलब कंपनी स्प्लिट कर चुके हैं, इसलिए अभी बारह सौ रुपीज़, तेरह सौ, पंद्रह सौ रुपीज़ के आसपास देखने को मिला है। तो कंपनी का इनकम भी 800 करोड़ के आसपास है, कर्जा एकदम जीरो डेप्थ है। तो एक बार रामदेव इंटरव्यू के माध्यम से खुद उन्होंने बताया था कि वो कर्जा ना लेकर काम करते हैं, मतलब डेट फ्री कंपनी हमेशा बना के रखना चाहते हैं। देखिए कब तक रह, रहा मतलब रह पाएंगे, कब तक डेप्ट ले ना लेकर काम करेंगे वो देखना है। तो अभी भी देखा जाए तो एकदम जीरो डेप्ट आप बोल सकते हैं। तो कंपनी का हाथ में कैश भी करीबन 690 करोड़ के आसपास है। तो जो डेटोस डे है 12 डे और कंपनी के इन्वेंटरी डे 51 डेज, ये चीज़ मुझे सबसे खास लगा। आप कहेंगे सर ये चीज़ क्या है? इन्वेंटरी डे मतलब कंपनी का जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्शन करने के बाद डिस्ट्रीब्यूट करने तक कंपनी का टाइम पीरियड लग रहा है 51 डेज, और प्रोडक्ट बेचने के बाद हाथ में पैसा आ रहा है 12 दिनों के अंदर अंदर। तो एक अच्छी बात है, जितना जल्द से जल्द पैसा आएगा वो पैसे को फिर से री इन्वेस्ट कर पाएंगे बिजनेस में और वो बिजनेस आगे से ग्रोथ जरूर करेंगे। तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ अच्छा होने के बाद भी प्रॉफिट ग्रोथ डाउन में है। और कंपनी का देखिए मार्केट कैप को सेल्स के हिसाब से एक रुपये कमाने के लिए one point six zero rupees company को देना पड़ रहा है। अब एक चीज़ और बता दूं, कंपनीज के आ, मतलब कंपटीटर के हिसाब से आप देखेंगे तो अदानी वेलमार जो नंबर वन है एडिबल इंडस्ट्रीज में, मैं पहले आपको बता चुका हूँ, थोड़ा सा रैंकिंग में देखा जाए तो थोड़ा सा patanjali से साथ कंपटीशन हमेशा रहते हैं। तो अदानी वेलमार एडिबल इंडस्ट्रीज में सबसे ज़्यादा नंबर वन दिखेगा, उसके बाद patanjali का नाम आएगा जरूर। तो दोनों कंपनी के कंपेरिजन करूँ तो दोनों कंपनी का जो रिटर्न ऑफ इक्विटीज है चलो ठीक ठाक लेवल में है। डेप्थ के हिसाब से अदानी वेलमार से भी कम डेप्थ है इसका, साथ ही साथ कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स के हिसाब से ठीक ठाक है और पीपीबी रेशियो भी ठीक ठाक लेवल में है। और कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी बीच में 2016, 17, 18 में लॉस किए थे, उसके बाद कंपनी फिर से रिकवरी किया और रिकवरी का जो परसेंटेज है वो थोड़ा सा अप्स एंड डाउन लेकर चल रहा है। तो कंपनी का रिटर्न के मामले में बहुत तगड़ा रिटर्न दिया। आप इस रिटर्न को देखकर खुश मत हो जाना, कोई भी कंपनी आपको शॉर्ट टर्म पीरियड में इतना शानदार रिटर्न दे रहा है तो आप शायद आपने रिटर्न आपको मिल चुका है तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, वो आपका डिसीजन है। As a long term mission पाँच साल दस साल तक आप इस कंपनी के ऊपर रहना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा इस कंपनी के ऊपर मतलब स्टडी करना चाहिए, क्योंकि कंपनी में मुझे जो दिख रहा है आप देखेंगे तो इन्वेस्टर अगर कंपनी में देखिए इतना इन, इतना रिटर्न अगर अगर इतना रिटर्न कंपनी दे रहा है तो क्या इन्वेस्टर वहाँ पे पैसा नहीं लगाएगा? वो तो हमेशा चाहते हैं वही कंपनी के ऊपर पैसा लगाना जो कंपनी हमेशा उसको मल्टी बैगर रिटर्न दे और जबरदस्त रिटर्न दे। तो क्या उस कंपनी के ऊपर निवेश नहीं करते? हाँ कर देते। कंपनी का हालत उस तरीके से नहीं था तो इसलिए इन्वेस्टर निवेश नहीं करते थे। आज वो निवेश क्या है, छोटा मोटा। अगर कंपनी कंटिन्यूसली इसको मेंटेन करते हैं तब यहाँ पे स्टेक देखना, पब्लिक के पास जो स्टेक है उससे कई गुना ज़्यादा एफ I और डी के पास स्टेक देखने को मिलेगा। तो प्रोमोटर के पास 99% होल्डिंग था, आज वो 80% होल्डिंग स्टेक बना के रखे हैं। तो इस कंपनी के कैश फ्लो के बारे में बात करें, कंपनी कैश फ्लो देखिए बीच में एक नेगेटिव में था कोविड के सिचुएशन में, और उसके बाद कंपनी फिर से पॉजिटिव में लेकर आया। बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो कंपनी का रिजर्व बीच में नेगेटिव में चला गया था और कर्जा धीरे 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 कम होता जा रहा है। तो टेक्निकली चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो कंपनी देखिए जब स्टार्ट हुआ था तब से लेकर अपर सर्किट अपर सर्किट लगते गए और इसीलिए लोगों को मल्टीबैगर रिटर्न मिलते गए। इस तरीके से जो ट्रेंडिंग हुआ वो मतलब जो H N I category investor है साथ ही साथ उसको पंप किया और उसके बाद देखिए डंप किया, किस तरीके से बाइंग करके टॉप में लेके गया, उसके बाद गिरावट दिखाया। तो यहाँ पे रिटेल पब्लिक फंस जाते हैं। तो मैं जरूर कहूँगा इस तरीके से ट्रेंडिंग है वो ट्रेंडिंग यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है 1520 के आसपास। इस रेजिस्टेंस को जब तक नहीं तोड़ेगा तब तक इस कंपनी के ऊपर कुछ सोचना भी मत, क्योंकि इस तरीके से ट्रेंडिंग आपको डाउनफॉल में भी लेके आ सकते हैं। तो मेरा टोटली एजुकेशन पर्पस में वीडियो था, कोई बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था। आप एक बार रिसर्च करना, उसके बाद डिसीजन लेना। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया एक स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। बाय।